The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
Hello everyone, नमस्कार। गाउट, uric acid बढ़ गया डॉक्टर साहब, बहुत दिक्कत हो जाएगी, कहीं मुझे आर्थराइटिस तो नहीं हो जाएगा, गाउट तो नहीं हो जाएगा। uric acid बढ़ जाने से आपके जॉइंट्स में अगर वो डिपॉजिट हो जाए तो जॉइंट्स में इंफ्लामेशन होकर आर्थराइटिस जैसी पिक्चर आ सकती है। दैट डज नॉट मीन कि सब में आएगी। बहरहाल अगर आपका uric acid बढ़ा हुआ है तो इस चक्कर में आपके प्रोटीन सारे कट कर दिए जाते हैं, आप ये मत खाओ वो मत खाओ, और कई बार ये एक्चुअली लॉजिकल नहीं होता। तो इसीलिए आज ये वीडियो आपको समझाएगा कि इसके पीछे का साइंस क्या है। और मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. याद रखिए हमारे सारे वीडियोस वेरीफाइड सोर्सेज से लिए जाते हैं, जानकारी 100% ऑथेंटिक, किसी एक डॉक्टर की जानकारी नहीं है, ये किसी एक डॉक्टर का व्यू नहीं है। सो uric acid जो है वो बनता है प्यूरिन नामक प्रोटीन के ब्रेकडाउन से। प्यूरिन नेचुरली एक तरीके का अमाइनो एसिड्स हैं जो आपके बॉडी के अंदर मौजूद होते हैं। कुछ प्रकार के फूड में ज्यादा होते हैं, कुछ प्रकार के फूड में कम होते हैं। वेरी सिंपल, सबसे सिंपल एस्पेक्ट। और यूरिन, आपका uric acid आपके बॉडी से एलिमिनेट होता है, निकल जाता है यूरिन के थ्रू, ठीक है। सो गाउट क्या होता है? गाउट ये वो पार्ट है जब uric acid इतना ज्यादा लेवल हो जाए कि वो क्रिस्टल बन के आपके जॉइंट के आसपास ऐसा ऐसा डिपॉजिट होने लग जाए और जॉइंट के आसपास डिपॉजिट होकर जॉइंट में सूजन करे, आर्थराइटिस करे, उसे हम गाउट कहते हैं। तो गाउट में आपकी डाइट का ऑब्जेक्टिव होगा कि ऐसा खाना आप कम खाएं जिसके अंदर प्यूरिन्स ज्यादा हैं, ताकि uric acid बने ही कम, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आपका आगे आने वाला गाउट का जो पेन है, इन्फ्लामेशन है, गाउट का अटैक जिसे कहते हैं, दर्द किसे कहते हैं, वो कम होगा। तो रिकरिंग गाउट अटैक्स को वो कम कर देगा और डिजीज प्रोग्रेशन को कम कर देगा। तो ये इंपॉर्टेंट हो गया, ये हमारी ऑब्जेक्टिव हो गया। तो गाउट डाइट क्या है, क्या है ये गाउट डाइट? सो ऐसे पीपल जो के गाउट या जिनको uric acid ज्यादा होता है और खासकर अगर उनके uric acid की वजह से पेन है, उनको ये जरूर जरूर फॉलो करनी चाहिए। उसमें जो ऑब्जेक्टिव नंबर वन है वो है कि आप एक हेल्दी वेट मेंटेन करें, गुड ईटिंग हैबिट रखें अपनी, ये बहुत जरूरी है। और कुछ प्रकार के खाने पीने की चीजें आपको अवॉइड करनी जो हम अभी बताएंगे, और कुछ प्रकार की चीजें जो हैं वो ज्यादा खाने से भी uric acid लेवल कम होता है। तो इस सबको समझेंगे। Good rule of thumb is to eat moderate quantities, proportions of healthy food, ये सबसे बेसिक है। सो रिकमेंडेशन क्या बोलती है, सबसे पहला आपका जो भी वजन है, पहले तो वजन कम करिए, वजन ज्यादा है तो दिक्कत होगी। दूसरा, रिसर्च बताता है कि कैलोरीज और वजन अगर आप एक प्यूरिन रिस्ट्रिक्टेड डाइट के बगैर भी करोगे तब भी uric acid लेवल कम होगा, गाउट अटैक कम होगा और losing weight will also lessen overall, क्योंकि वजन कम होगा तो आपके जॉइंट्स पे स्ट्रेस कम होगा, सिंपल सी बात, ठीक है। कॉम्प्लेक्स कार्ब्स आपको ज्यादा खाने हैं, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स में होल ग्रेन्स ज्यादा होते हैं, फ्रूट्स वेजिटेबल ज्यादा खाने हैं। अवॉइड फूड्स जो हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप से बनते हैं या सिंपल कार्ब्स जो होते हैं सिंपल चीनी शक्कर से बने, गुड़ मैदे से बने, गुड़ चीनी शहद ये सब कम रखने, बेकरी वाली चीजें कम खानी। Limit consumption of even naturally sweet fruit juices, fruit juices नहीं खाने, फ्रूट जूसेस में हाई फ्रुक्टोज कॉर्न फ्रूट खा सकते हैं, नेचुरल फ्रूट चबा चबा के खाओ। पानी ज्यादा पीना है, वेल हाइड्रेटेड रहना बहुत जरूरी है, बहुत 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 मतलब बहुत। और फैट्स जो है सैचुरेटेड फैट आपको कट करने हैं, तो red meat, fatty poultry, high fat dairy products यानी दूध कम पीना है, हाई फैट वाला, हाई फैट वाला। सो प्रोटीन्स, <clears throat> लीन मीट और पोल्ट्री जो है वो आप ले सकते हैं, lean meat, low fat dairy और लेंटिल्स वो आप ले सकते हैं। जी हाँ, दालें आप ले सकते हैं, दाल खा सकते हैं, मगर उसके लिमिटेशन होती है कितनी खानी है, बताते हैं, सब बताते हैं, सब। पहले लाइक कर दो वीडियो, नहीं किया है तो है, सब्सक्राइब करो, नहीं किया है तो आगे बढ़ते हैं। सो फूड लिमिटेशन क्या है, लिमिट किसको करना है? ऑर्गन मीट, नॉन वेज खाने वाले लोग जो हैं, जो ऑर्गन मीट, लिवर, किडनी, फुटनी, छिड़नी खाते हैं, वो सब नहीं खाएं, उनके अंदर बहुत ज़्यादा प्यूरिन्स होता है, हार्ट ब्लड लेवल्स वो बहुत बढ़ा सकते हैं uric acid का। रेड मीट नहीं खाएं, यानी कि है मटन नहीं खाएं, या फिर एक सर्विंग खा सकते हैं महीने दो महीने में एक बार। सी फूड बिल्कुल कम कर दें, कुछ प्रकार के सी फूड जो होते हैं उनमें प्यूरिन्स बहुत ज़्यादा है, जैसे ये शेलफिश, सार्डीन्स, टूना, अनकोव्स, इनमें बहुत ज़्यादा है। कुछ प्रकार के हैं उनमें कम है, तो सी फूड कम ही करें तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। सी फूड अवॉइड करें। कौन सी चीज़ हेल्प कर सकती है? हाई प्यूरिन वेजिटेबल्स जो होते हैं वो आपने कम खाने हैं, ये ध्यान में रखें, समझे। और <clears throat> कौन सी चीज हेल्प करेगी? चेरीज। हाई प्यूरिन वेजिटेबल कौन से हैं? एस्पैरेगस, स्पिनिच, स्पिनिच, ठीक है। अब ऐसा है, इसको कम खाने के लिए बोलते हैं, लेकिन रिसर्च में ये देखे गए हैं, स्टडीज में देखे गए हैं कि इवन if अगर आप स्पिनिच खाते भी हैं तो ये uric acid लेवल या गाउट का अटैक नहीं करते हैं। स्पिनिच यानी वेजिटेबल्स में ये, ये ताकत होती है, तो सब्जियां खा सकते हैं। चेरीज, चेरीज जो हैं, लाल वाली चेरी, वो आपके uric acid लेवल कम करती हैं। विटामिन सी आपको हेल्प करता है uric acid लेवल कम करने के लिए, और वो कई बार लोग 500 मिलीग्राम विटामिन सी बनाते बोलते हैं कि आप डेली लिया करो। अल्कोहल, दारू सबसे बड़ा बड़ा फैक्टर है। दारू, दारू, दारू याद रखना, दारू पीने वाले लोगों का uric acid लेवल बढ़ा होगा, बिकॉज दारू पीने से uric acid यानी कि प्यूरिन के मेटाबॉलिज्म में प्रॉब्लम आ जाता है और uric acid जो बाहर निकलना होता है वो नहीं निकल पाता। सो दारू पीने वालों में सबसे ज़्यादा uric acid लेवल बढ़ा होता है, उनको दारू पीना या तो बंद करिए या प्रॉपर लिमिट में रखिए, बंद करना ज़्यादा बेहतर है। अगर गाउट अटैक्स आ गए तब तो बंद कर दीजिए। शुगरी फूड्स अवॉइड करना जरूरी है। High fructose corn syrup, syrup हो गया, sweet and cereal, bakery goods, candies, इवन फ्रूट जूसेस अवॉइड करें। कॉफ़ी बताती है कि कॉफ़ी को मॉडरेट में ले सकते हैं, वो उससे इवन गाउट में हेल्प होगा आपको। कॉफ़ी जो है आ, कई और मेडिकल कंडीशंस में भी हेल्प करती है, सो कॉफ़ी आपके लिए ले सकते हैं। फिर अगली बात आती है कौन कौन से फूड है जो एक्चुअली हाई होते हैं, लो होते हैं प्यूरिन्स में। लो इन प्यूरिन मतलब खाओ, ठीक है। लो इन प्यूरिन को आप अपना प्रोटीन सोर्स बना सकते हैं because protein is very important. तो कौन से लो इन प्यूरिन है? एग्स। जब एग की बात आ गई, एग वाइट बहुत बढ़िया। Nuts, peanuts, low fat and fat free cheese and ice cream, skimmed और वन परसेंट फैट वाला मिल्क, बिना चर्बी वाला दूध भी ले सकते हैं। जब अंडे हो गया, दूध हो गया, पीनट बटर हो गया, नट्स हो गए, तो फिर और क्या चाहिए बताओ। Soup made without meat, soup meat वीट नहीं लेना है। वेजिटेबल्स जो प्यूरिन लिस्ट में नहीं है वो खा सकते हैं। सारे फ्रूट खा सकते हैं, सारे फ्रूट अपने जूस खुद बना के पी सकते हैं, बाहर से बना हुआ पैकेट में जूस नहीं पीना। कौन सी चीज़ें कम खानी है? ऐसी चीज़ जो मैंने बताई, स्पिनच, एस्पैरागस, इनको आपने लिमिट कर देना है, आधा कप से ज़्यादा नहीं खानी, आधा कप पर डे। हरी सब्जियां, हरे पत्ते वाली, green peas, spinach, asparagus, cauliflower, mushrooms कम खानी। फिर ये दालें हो गई, दालों को कितना ले सकते हैं? एक या दो कप से ज़्यादा नहीं लेना, ठीक है, एक कटोरी बस बहुत है। ओट्स या ओट मील भी कम लेनी है भैया। <laughs> ओट्स ओट्स खाते रहते करें uric acid बढ़, ओट्स कम खाइए, दूसरी चीज खाइए, बनाना बनाना खाओ, ओट्स कम खाना है। वीट जम या ब्रान जिसको कहते हैं वो भी कम खाना है। सो ओट्स या ओट मील को कम खाना है, पीनट्स को एक से दो कप ऐसा हम खा सकते हैं। कौन सी फूड्स को बिल्कुल अवॉइड करना है? नॉन वेजिटेरियन ऐसी इस इन टाइप की फिशेस, ये फिशेस, कोई meat, goose, duck, organ meats, ठीक है, कोई भी <clears throat> ग्रेवीज मेड विद मीट या yeast extract taken in the form of supplement, उसको उसको भी अवॉइड करें। कौन सी चीज़ जो है जो आ, और फॉलोइंग अ गाउट डाइट से क्या होगा? It can help you know reduce करेगा uric acid प्रोडक्शन, इंक्रीज करेगा उसका एलिमिनेशन, अल्टीमेटली आपका ब्लड uric acid लेवल कम हो जाएगा। गाउट डाइट से आप अकेले अकेले uric acid लेवल कम नहीं होगा अगर आप uric acid बहुत ज़्यादा है, इसलिए कुछ दिन मेडिसिन लेके uric acid कम कर दो, फिर गाउट डाइट चलने दो ताकि uric acid ना बढ़े। सिंपल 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 सिंपल, ताकि आगे आपको दिक्कत ना आए, अटैक ना आए। सो गाउट डाइट आपको लेनी है, कैलोरीज अपनी कम करनी है, एक्सरसाइज करनी है, अपना ओवरऑल हेल्दी बनना है और ओवरऑल आप बढ़िया अपना प्रोटीन रिक्वायरमेंट भी पूरा कर सकते हैं। सही लगा वजन वीडियो, बढ़िया वीडियो, तो please like, share, subscribe. Thank you so much for watching. I am Doctor Paramjeet. You can contact और consult me with these links. Thank you so much. Stay connected, stay healthy.